छतरपुर जिले के प्रकाश बमोरी थाना छेतर में पदस्त एक आरक्षक के द्वारा थाने की महिला सेल में एक किशोर के साथ मारपीट किये जाने और पैसे लिए जाने का कथित वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है वाइरल वीडियो को संग्यान में लेकर पुलिस अधिक्षक अगम जैन के द्वारा सम्मंधित आरक्षक को निलम्बित करने की कारवाई की गई है उलेकनी है कि प्रकाश बमोरी थाने में पदस्त आरक्षक हरीशन यादव अपने कारनामों के लिए अकसर चर्चा में रहता है पूर्व में आरक्षक पर अवैद वसूली बेवजय मारपीट रेत कारुबारियों से संरक्षन लेने लोगों को डराने धमकाने जैसे गंभीर आरोप लग चुके है कई बार आरक्षक का इस्थाना अंत्रण भी हुआ लेकिन हर बार अपने रसूख का इस्तिमाल कर वह बापस प्रकाश बमोरी थाने में पदस्त हो गया इस मामले में सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल होने के बार एस पी अगम जैन ने सक्त एक्षन लिया है प्रकाश बमोरी थाना शित्र के थाने के एक आरक्षक का वीडियो संग्यान में आया है और उस वीडियो संग्यान में आते ही आरुपी को आरक्षक को निलंबित किया है लाइन अटेच किया है और एस ड्यूपी लवकुषनगर को प्रात्मिक जांज दी है तत्यों को जांज करने के लिए